आपके अपने YouTube channel AK4 academy में आपका स्वागत है। कक्षा 11वीं की वार्षिक परीक्षा 2023 विषय जीव विज्ञान का रियल पेपर लेकर आ गया हूं। जो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहेगा। सौ में सौ परसेंट यही रियल पेपर आपके पेपर में आएगा। प्रश्न क्रमांक एक है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला है दो नाम नामकरण दो शब्द से मिलकर बना होता है। इसके आंसर द नंबर होगा वंश तथा जाति। दूसरा है अमृत बीजियों में भ्रूणपोष होता है। इसका आंसर ब नंबर होगा त्रिगुणित। तीसरा है हैवर्स हैवर्सियान तंत्र पाया जाता है। इसका आंसर होगा अ नंबर उपस्थिति में। प्रश्न क्रमांक चौथा है, निम्नलिखित में से किसे किसमें डीएनए नहीं पाया जाता है? इसका गैल्जिया गैल्जिया का है। इसका आंसर होगा सा नंबर प्रकाश। पांचवा है प्रकाश संश्लेषण है। इसका आंसर सा नंबर होगा ऑक्सीकरण अपचयन अपक्रिया। छठवां है जैव काल प्रमुखता बनी होती है लिपिड व प्रोटीन की। प्रश्न क्रमांक सातवां है शुद्ध रक्त पाया जाता है। इसका आंसर होगा द नंबर. प्रश्न क्रमांक है दूसरा, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है मास्ट कोशिका संयोजी ऊतक में पाई जाती है। दूसरा है पुष्प एक रूपांतरित बिंदी बिंदी है प्रोह प्यारोह। तीसरा है रेखित पेशी में दो निकट निकटस्था जेड रेखाएं के बीच का भाग बिंदी बिंदी कहलाता है सार्कोमियर। चौथा है कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने सन उन्नीस सौ पैंसठ में की थी। पांचवा है पक्षियों एवं सरीसृप का प्रमुख उत्सर्जित पदार्थ यूरिक अम्ल है। प्रश्न क्रमांक छठवां इंसुलिन की कमी से बिंदी बिंदी होता है मधुमेह। सातवां है वयस्क मानव शरीर में कुछ निकुल दो सौ छह अस्थियां होती हैं। प्रश्न क्रमांक तीसरा है सही जोड़ी बनाइए। पहला है कार्य कैल कैल्वियम, इसका आंसर होगा द्वितीयक वृद्धि। तीसरा है यानी दूसरा है केंद्र कफ, इसका आंसर होगा प्रोकैरियोटिक कोशिका। तीसरा है एंडोलिम्फ, इसका आंसर होगा कॉलिया।
प्रश्न क्रमांक चौथा है कुटगुहा, इसका आंसर होगा गोलकृमि। प्रश्न क्रमांक पांचवा है टेस्टोस्टेरोन, इसका आंसर होगा वृषण की लेडिग कोशिकाएं। छठवां है रक्त, इसका आंसर होगा तरल संयोजी ऊतक। प्रश्न क्रमांक सातवां यानी सातवां है कैरोटीनॉइड, इसका आंसर होगा सहायक वर्णक। प्रश्न क्रमांक है चौथा देख लो, एक बीजपत्री पत्री में किस प्रकार का सिरविन्यास पाया जाता है, यानी सिरा विन्यास पाया जाता है, तो इसका आंसर होगा समांतर सिरा विन्यास। प्रश्न क्रमांक यानी दूसरा है ऑक्टोपस किस संघ का जंतु है? मोलस्का संघ। प्रश्न क्रमांक तीसरा यानी तीसरा है कॉकरोच का जंतु वैज्ञानिक नाम लिखिए पेरिफेलनेटेटा अमेरिकान। चौथा है किन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन होता है? तो इसका आंसर द्विगुणित द्विगुणित कोशिका हो जाएगा इसका आंसर। पांचवा है रेटिना का कौन सा भाग सिर्फ शंकु कोशिका का बना होता है? इसका आंसर होगा पीत बिंदु। छठवां है किस हार्मोन्स हो प्रसनी हार्मोन को प्रसव हार्मोन्स कहते हैं? इसका आंसर होगा ऑक्सीटोसिन। सातवां है मनुष्य में कितनी स्वाइना तंत्रिकाएं पाई जाती है? इसका आंसर तेरह जोड़ी। प्रश्न क्रमांक होगा पांचवा देख लो, आईसीबीएन तथा एनबीआरआई का पूरा नाम लिखिए। बायोफाइटस को पादप जगत का उभयचर क्यों कहा जाता है? छठवां है वर्ग किसे कहते हैं? अथवा में है चपटे कृषि व कीटों के उत्सर्जित अंगों के नाम बताइए। प्रश्न क्रमांक सातवां है सोलेनेजी व फेवेसी कुल यानी कुल की पुष्प सूत्र लिखिए। अथवा में खुला व बंद यानी संवहन पुल क्या है? आठवां है जड़ में संवहन बंडल आरी रूप से क्यों व्यवस्थित है होते हैं? प्रश्न अथवा में है तने पर उपस्थित ऐसी चार रचनाओं के नाम लिखिए जो मूल पर नहीं पाई जाती है। तने व जड़ के किसी से कौर की कार्य का भी उल्लेख करें। प्रश्न क्रमांक नौवां है प्रोकैरियोटिक कोशिका के लक्षण और विशेषताएं लिखिए। अथवा में कार्बोहाइड्रेट के दो कार्य। दसवां है मियोसिस के न्यूनकारी विभाजन क्यों कहा जाता है? अथवा में कोशिकाएं फूल यानी कोशिकाएं पुल से आप आपका।
क्या अप्रिय है? प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा है, इमसरण प्रभाव किसे कहते हैं? अथवा में साइटोकाइनिन के दो यानी प्रयोग प्रायोगिक महत्व लिखिए। बारहवा है, पोर्टल तंत्र से आप क्या समझते हैं? मनुष्य में पाए जाने वाले एक पोर्टल तंत्र का नाम लिखिए। अथवा में है फ्लोटिंग रिवर्स रिवर्स से आप क्या समझते हैं? प्रश्न क्रमांक तेरहवा है, संघ कॉर्डेटा के प्रमुख लक्षणों की सूची बनाइए। अथवा में बीजी पादपों के कौन से गुण उन्हें भूमि पर जीव हेतु विशेषता रूप में अनुकूलित बनाते हैं? सौ में सौ परसेंट यही रियल पेपर आपके में आएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना। प्रश्न क्रमांक चौदह है, एक पैरूपी पुष्प का नामांकित चित्र बनाइए अथवा में एक बीजपत्र जड़ की अनुपास्ता काट कर नामांकित चित्र बनाइए। पंद्रहवा नंबर है, किसी यूकैरियोटिक पादप अथवा जंतु कोशिका का चित्र बनाइए अथवा में डीएनए के द्विकुंडलित मॉडल का चित्र बनाइए। सोलहवां नंबर है, बस बसंतीकरण क्या है, इसका महत्व लिखिए अथवा में है कॉम्पेनासेन यानी कॉम्पेनसन बिंदु से आप क्या समझते हैं, समझाइए। प्रश्न क्रमांक सत्रहवा है, मनुष्य में उत्सर्जित तंत्र के नाम चित्र बनाइए तथा उनके अंगों के नाम लिखिए। अथवा में है संधि को परिभाषित कर बिंदु यानी प्रश्न क्रमांक अठारहवा है, C H three C H four पौधों में अंतर लिखिए अथवा में है ग्लाइकोलाइसिस तथा क्रेब्स चक्र में अंतर लिखिए। उन्नीस है, रुधिर में सी ओ टू के परिवहन को समझा।